अनु जी पूछ रही हैं, पूना से, स्कूल टीचर हैं। मुझे साधना के मार्ग पर चलने का लाभ महसूस हुआ है। मेरी इच्छा रहती है कि मेरे घर वाले और पार्टनर भी इस मार्ग पर चलें और उनके जीवन में शांति आए, पर वो मेरी बात नहीं समझते, उल्टा मुझे ही गलत समझते हैं। उन्हें कैसे साधना की धारा से जोड़ूं, कृपा बताएँ।
साधना के पथ पे जो सबसे पहली, जो सबसे पहली गलती हर साधक करता है, वो दूसरों को समझाने की कोशिश करता है। इसमें एक पॉजिटिव भी है, एक नेगेटिव भी है। पॉजिटिव ये है कि आपके भीतर भाव है कि आपके प्रियजन भी इस जीवन के अद्भुत यात्रा का आनंद लें। This is positive. इसमें नेगेटिव ये है कि ये जो उनको आ, मनाने का, उनको जगाने का जो हम प्रयास करते हैं, ये प्रयास उनको बंद करने लगता है। कभी आपने देखा छोटे बच्चे को अगर आप बोलो कि सलाद खाओ, सलाद खाओ, आप जितना फोकस करेंगे कि हेल्दी सलाद खाओ, वो उतना उससे दूर भागेगा। इसका रीज़न ये है कि वो बच्चा आपको तो ग्रीन वेजिटेबल्स खाते हुए और एंजॉय करते हुए नहीं देख रहा, बट आप उसको पुश कर रहे हैं। इस पूरे जीवन में, इस पूरे जीवन में लर्निंग का एक बड़ा अद्भुत नियम है। हम ऑब्जर्वेशन से सीखते हैं, हम ऑब्जर्वेशन से इंस्पायर होते हैं, हम ऑब्जर्वेशन से ही प्रभावित होते हैं, प्रयास से नहीं। आपका सारा प्रयास स्वयं की चेतना को जगाने में रत रहे। आप ये चिंता छोड़ दो कि आपको अपने बच्चों को, परिवार के सदस्यों को साधना के पथ पे जोड़ना है। आप ये चिंता छोड़ दो। जिस दिन वो आपके भीतर आनंद देखेंगे, जिस दिन वो आपके भीतर शांति देखेंगे, जिस दिन वो आपके भीतर प्रेम देखेंगे, अनुभव करेंगे जब वो, जिस दिन वो आपके भीतर अनुभव करेंगे कि आप जीवन को बहुत हँसते खेलते जीना सीख गई हैं, उस दिन वो स्वयं आके आपसे पूछेंगे कि हमें भी ये ध्यान का मार्ग सिखाओ, हमें भी अपनी साधना के बारे में बताओ, हमें भी अपने गुरु से मिलवाओ। ये आपको ऑब्जर्व करके होगा, ये पुश करके नहीं होगा। तो ये गलती ना करें। आप सारा फोकस, सारी चेतना, सारी ऊर्जा अपनी साधना में लगाओ, क्योंकि जो आप कर रहे हो वो रास्ता ठीक है, आपके लिए काम कर रहा है, आपको उसके फल मिल रहे हैं। धीरे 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 आप देखेंगे कि परिवार के लोग इंटरेस्टेड होने लगेंगे। मगर if you try to push, if you try to convince, तो वो दूर भागेंगे आपसे। तो एफर्ट मत करो पुश करने का, कन्विंस करने का। और ये बात याद रखना, इस जगत में, इस पृथ्वी पे कौन व्यक्ति कब साधना के प्रति प्रेरित होगा, ऑलमोस्ट वो तय है, ऑलमोस्ट वो तय है। आप प्रयास करो या ना करो, आप साधना के पथ पे चलने लगी, क्या किसी ने प्रयास किया था आपको इस पथ पे चलाने के लिए? नहीं, आपने कहीं से जीवन में आपको प्रेरणा मिली होगी और आप इस पथ पे चलने लगे। कहीं से आपके पूर्वजों का संस्कार आया आपके ऊपर और आप इस पथ पे चलने लगे। इसी तरह से जब आप इस साधना को अपने भीतर और गहरे उतारेंगी, आपके आसपास के प्रियजनों में ये संस्कार आपके थ्रू ट्रांसफ़र होने लगेगा। यस, ये संस्कार आपकी साधना के थ्रू आपके प्रियजनों में ना कहे भी ट्रांसफ़र होने लगेगा, क्योंकि ये खुशबू है ना, ये पहुंचेगी उन तक, और खुशबू के पहुंचते ही काम शुरू हो जाता है। हाँ, तो प्रयास मत करो, प्रयास स्वयं की साधना में रहे और परिवार में प्रेम बांटते रहो, आनंद बांटते रहो, शांति बांटते रहो और देखना इसका परिणाम। स्वयं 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 वो प्रेरित होंगे चलने के लिए, स्वयं आके पूछेंगे आपसे, स्वयं अपनी अपनी साधना के पथ पे चलने लगेंगे। ये नियम है। इसका एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ आपको। बुद्ध जब अपने घर से निकले तो अकेले निकले थे, क्योंकि उनको लगा कि कुछ तो आनंद मिसिंग है जो मिलेगा, और परिवार को ये बात तो समझ में नहीं आई। बट जब भीतर का फूल खिला और बुद्ध वापस लौट के उसी घर में आए, ऑपोजिशन नहीं मिला। बुद्ध के आभा मंडल को देख के, बुद्ध के कदमों को देख के, बुद्ध की खुशबू को देख के, बुद्ध की स्वयं की पत्नी, बुद्ध की स्वयं का के पुत्र, बुद्ध के स्वयं के पिता उनके शिष्य होने को तत्पर हो गए। बुद्ध के बिना कहे, बुद्ध ने कन्विंस नहीं किया जाके, कहने की जरूरत नहीं पड़े कि आप भी चलो साधना पे, ये तो बड़ा अच्छा मार्ग है। बुद्ध के प्रेजेंस से, उनकी खुशबू से ये होने लगा। तो अपने अंदर अपने परमात्मा को, अपने बुद्धत्व को जगाएं और उसका इम्पैक्ट आपके सभी प्रियजनों में कुछ समय में आपको स्वतः दिखने लगेगा, प्रयास की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। धन्यवाद।